आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
A solid object is immersed in water in a vessel by string attached to base. Immediately on cutting the string, the object travel 1 meter in 1 second. The relative density of solid is G दिया है मेरे पास 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगर जो मेरी रिलेटिव डेंसिटी है, रिलेटिव डेंसिटी, अगर वो रिलेटिव डेंसिटी x है तो जो फोर्स रहेगा सॉलिड ऑब्जेक्ट पे वो कितना रहेगा, x minus one into volume into g. X minus one क्या रहेगा मेरा, डेंसिटी रहेगी इंटू वॉल्यूम इंटू जी, है ना। ये मेरा फोर्स रहेगा क्योंकि डेंसिटी इंटू वॉल्यूम क्या रहता है मेरा मास रहता है, mass into acceleration due to gravity मेरा फोर्स रहेगा, ठीक है। तो मैं एक्सेलरेशन लिख सकता हूँ। एक्सेलरेशन कैसे निकालूंगा, इसको मास से डिवाइड करके, तो x minus one into volume into g upon mass कितना रहेगा, एक्स इंटू वी, है ना, जो डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ठीक है। तो इधर से मेरा एक्सेलरेशन कितना आएगा, one into one minus x into g, ठीक है। ये मेरा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आएगा। अब मेरे को पता है equation of, uh, second equation of motion वो क्या आती है, x equal to U T plus half A T square. Since मेरी यू मेरा इनिशियल वेलोसिटी होती है जो जीरो है, तो एस इक्वल टू क्या आएगा, हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है। एस कितना मेरा वन मीटर है, ठीक है, तो one is equal to half into acceleration कितना मेरा ये है one into one minus x into g, g की वैल्यू कितनी है टेन है, ठीक है, इंटू टी स्क्वायर, टी कितना मेरा वन है, तो वन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा one by five equal to, ये आएगा five into one by five equal to one minus x, ठीक है। तो इधर से जो एक्स की वैल्यू आएगी वो एक्स की वैल्यू आएगी फाइव बाय फोर या वन पॉइंट टू फाइव। तो मेरी जो रिलेटिव डेंसिटी है उसकी वैल्यू कितनी आएगी वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो यही मेरा फाइनल आंसर है इस क्वेश्चन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।